दोस्तों, आज का यह वीडियो CL और SL से संबंधित है और काफी इम्पोर्टेंट है। सारे शिक्षकों के मन में यह शंका बनी रहती है कि आकस्मिक अवकाश और विशेष अवकाश कब लेना है, कैसे लेना है। अधिकांश शिक्षकों को इस अवकाश से संबंधित नियम पता नहीं होते, जिसके कारण वो गलतियां कर बैठते हैं और बाद में उसे पछताना पड़ता है। आज के इस वीडियो में हम आपको विभिन्न स्रोतों से प्राप्त जानकारी के आधार पर और औचक निरीक्षण से प्राप्त तजर्बे और अनुभव के आधार पर बतलाएंगे कि CL और SL से संबंधित नियमावली क्या है। सबसे पहले मैं आपको ये बतलाऊंगा कि CL आकस्मिक अवकाश आपका व्यक्तिगत अवकाश है जो आप इंडिविजुअली ले सकते हैं, और टोटल जो CL है आपका वो पूरे साल भर में 16 है। साल भर का मतलब कैलेंडर वर्ष यानी जनवरी टू दिसंबर। इस 16 CL में आप अधिकतम एक बार में 10 CL ही ले सकते हैं। इस 10 CL का अर्थ क्या है, आइए हम आपको विस्तार से समझाते हैं। उदाहरण स्वरूप किसी महीने के प्रारंभ में आप 10 CL ले लेते हैं। 10 CL का अर्थ ये हुआ कि इस पीरियड में आपको संडे भी आएगा, अन्य छुट्टियां भी आएगी, यानी बीच में जो संडे आ रहा है, छुट्टियां आ रही है, चाहे पर्व त्योहार की हो या कोई भी सामूहिक अवकाश हो जो कैलेंडर वर्ष में अंकित होते हैं, आपकी यह अवधि भी आकस्मिक अवकाश में काउंट कर ली जाएगी। दूसरे शब्दों में यह समझ लें कि आप शनिवार को CL में रहते हैं, रविवार को विद्यालय बंद है, सोमवार को भी आप CL ले लेते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि आप शनिवार से लेकर सोमवार तक CL में थे, आपका 3 CL count होगा। यह बातें शिक्षा विभाग ने नियमावली 2020 में भी लिख दिया है। आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे आकस्मिक अवकाश 1 नंबर पर है। लिखा हुआ है कि एक कैलेंडर वर्ष में 16 दिनों का आकस्मिक अवकाश दे होगा। यह अवकाश ब्रैकेट में है अन्य अवकाश सहित एक साथ 10 दिनों से अधिक के लिए नहीं दिया जा सकेगा। स्पष्ट है कि अन्य अवकाश सहित का मतलब ये हुआ कि उसमें संडे की छुट्टी या उर्दू स्कूल में फ्राइडे की छुट्टी या पर्व त्योहार आदि की छुट्टी भी सम्मिलित है। जैसा कि आपको पता होगा कि CL आकस्मिक अवकाश की अनुमति विद्यालय के प्रधान अध्यापक या प्रभारी से ली जाती है, यानी आपको एक एप्लीकेशन देना जरूरी है, क्योंकि जब औचक निरीक्षण होता है तो केवल CL नहीं बल्कि आपका एप्लीकेशन खोजा जाता है। अगर एप्लीकेशन नहीं मिलता है तो पदाधिकारी आपको बगैर किसी सूचना के गायब लिख देते हैं।
एप्लीकेशन की स्वीकृति के बाद उसकी एक प्रति आपके पास और एक प्रति स्कूल कार्यालय में जमा रहेगा। इसके साथ ही जो अगला इम्पोर्टेंट है कि उपस्थिति पंजी में इसका संधारण भी आवश्यक है। कहने का अर्थ ये हुआ कि आपने आकस्मिक अवकाश के लिए एप्लीकेशन दे दिया और आपकी उपस्थिति पंजी में CL नहीं भरा गया। जब पदाधिकारी आते हैं और सवाल करते हैं कि ये खाली क्यों है, तो विद्यालय के प्रभारी आपका एप्लीकेशन दिखा देंगे। ऐसी स्थिति में भी विद्यालय के प्रधान अध्यापक से स्पष्टीकरण मांगा जाएगा कि उपस्थिति पंजी में CL क्यों नहीं भरा गया है। दोस्तों, ऐसा इसलिए किया जाता है कि कहीं ऐसा भी न हो कि एप्लीकेशन को फाड़ दिया जाए और अटेंडेंस बना दिया जाए। अगला जो इम्पोर्टेंट है कि उपस्थिति पंजी में संधारण के साथ साथ एक आकस्मिक अवकाश पंजी होता है, उसमें भी इसका संधारण आवश्यक है। ये था CL से संबंधित शंकाएं। अब हम चलते हैं SL की ओर। SL का अर्थ होता है स्पेशल लीव, विशेष अवकाश, जो प्रत्येक शिक्षिकाओं को और महिला प्रधान अध्यापक को दे होता है। SL प्रत्येक महीना में 2 दिनों का दिया जाता है, लेकिन इसके भी कुछ कंडीशन है जिसे जानना काफी जरूरी है। सबसे पहली बात यह है कि SL 2 continuous day होता है, यानी आप लगातार 2 दिन SL ले सकते हैं, मंडे ट्यूसडे या ट्यूसडे वेडनेसडे। दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि SL 2 continuous day के बीच में कोई अवकाश डे नहीं होना चाहिए। उदाहरण के लिए संडे को विद्यालय बंद है तो सैटरडे और मंडे नहीं ले सकते हैं। सैटरडे को आपने SL ले लिया तो ऑटोमेटिक संडे भी आपका SL count हो जाएगा, यानी महीने का 2 SL आपका समाप्त हो गया। जिस तरह CL के लिए एप्लीकेशन आवश्यक है, उसी तरह SL के लिए भी आवश्यक है। और एप्लीकेशन से संबंधित जो नियम CL के थे वो SL के भी रहेंगे, यानी उपस्थिति पंजी में इसका ससमय संधारण भी आवश्यक है, अन्यथा आपसे स्पष्टीकरण मांगा जा सकता है। औचक निरीक्षण में उपस्थिति पंजी में SL के बदले एप्लीकेशन मांगा जाता है, यानी एप्लीकेशन होना भी जरूरी है। दूसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि CL और SL दोनों एक साथ नहीं ले सकते हैं, दोनों के बीच में एक दिन का उपस्थिति अनिवार्य है। उदाहरण के लिए आप लगातार 2 दिन SL में हैं, मंडे और ट्यूसडे, तो वेडनेसडे को आपको प्रेजेंट होना होगा, उसके बाद ही आप CL ले सकते हैं। CL की तरह SL की अनुमति भी विद्यालय के प्रधान अध्यापक से ली जाती है। इसके लिए नियोजन इकाई के सचिव से लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये थे CL और SL से संबंधित शंकाएं संदेह। उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप कमेंट बॉक्स में अपना राय जरूर दें। साथ ही साथ इसी तरह के दूसरे वीडियोज आपको हमारे YouTube के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। टीचर गैलरी के नाम से हमने एक प्लेलिस्ट बना रखा है जिसमें नियोजित शिक्षकों से संबंधित ढेर सारे वीडियोज हैं। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। हम फिर मिलेंगे एक अमेजिंग वीडियो के साथ। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोज के लिए, ज्ञानवर्धक जानकारी के लिए हमारे YouTube channel teacher Rahmat को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बतलाएं।